Hey guys, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी बेसन वाली तुरई की सब्जी, जो कि बहुत ही टेस्टी लगती है। नॉर्मल सब्जी से आपको इसका टेस्ट बहुत पसंद आएगा। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। बेसन वाली तुरई की सब्जी बनाने के लिए हमने यहाँ पर दो सौ ग्राम तुरई ली थी, जिसे छील करके ऐसे गोल गोल टुकड़े में कट किया है। आप चाहें तो लंबाई में भी काट सकते हैं। गैस में हमने एक नॉनस्टिक कढ़ाई रखी है, इसमें हम दो चम्मच बेसन डालेंगे। लो टू मीडियम फ्लेम में बेसन को दो से तीन मिनट तक अच्छे से भूनेंगे, जब तक कि बेसन की अच्छी सी खुशबू नहीं आने लगती है। तो दो सौ ग्राम तुरई के लिए मैंने दो चम्मच बेसन लिया है, जिसे अच्छे से भून लिया है। अच्छी खुशबू आने लगी है। हमने इसे कटोरी में निकाल लिया है। वापस उसी कढ़ाई में हम डालेंगे तीन से चार बड़े चम्मच तेल। तेल गर्म हो जाएगा तो एक छोटा चम्मच जीरा डालेंगे और चौथाई छोटी चम्मच हम इसमें हींग डाल देंगे। दो हरी मिर्ची डाली हुई है, मिर्ची को बीच से स्लेट करके डाला है। चार से पाँच कलियां बारीक कटा हुआ लहसुन और इसी के साथ साथ एक बड़े साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज डाल दिया है। अब हमें प्याज को हल्का गुलाबी होने तक भूनना है। तो लो मीडियम फ्लेम में प्याज को हल्का सुनहरा होने तक भून लेंगे। साथ ही साथ मैंने इसमें कुछ करी पत्ते भी डाले हैं, इसका फ्लेवर अच्छा लगता है। अच्छे से भुन जाएगी तो चौथाई छोटी चम्मच हम इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे। ज़्यादा हल्दी पाउडर अभी हमें इसमें नहीं डालना है। और इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे तुरई। तुरई को इस तरह से अच्छे से मिक्स करेंगे। ध्यान रखें इसमें पानी का इस्तेमाल नहीं करना है, क्योंकि तुरई में ऑलरेडी बहुत सारा पानी होता है। तो देखिए अच्छे से मिक्स करते हुए एक दो मिनट तक भून लेंगे। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे नमक। तो स्वादानुसार आपको नमक डालना है। अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे बीच बीच में चलाते हुए दो से तीन मिनट तक भूनने के बाद हमने इसे ढक दिया है। और ढक करके हम लो मीडियम फ्लेम में इसे चार से पाँच मिनट तक कुक करेंगे या तब तक पकाएंगे जब तक तुरई अच्छे से गल नहीं जाती। आप देख सकते हैं फ्रेंड, चार पाँच मिनट में हमारी जो तुरई है अच्छे से गल चुकी है। आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर है और एक छोटी चम्मच हमने इसमें आमचूर का पाउडर डाला है, आधा चम्मच जीरा पाउडर, थोड़ी सी डाल देंगे कसूरी मेथी। कसूरी मेथी का भी फ्लेवर इस सब्जी में बहुत अच्छा लगता है। और इसी के साथ साथ हम डाल देंगे भुना हुआ बेसन, जो कि हमने पहले भुना था। अच्छे से मिक्स करेंगे। आप देख सकते हैं कि तुरई से जो पानी निकला था, बेसन की वजह से बेसन सारा पानी एब्जॉर्ब कर लेगा और सब्जी की कंसिस्टेंसी कुछ इस तरह की हो जाएगी।
अब मिक्स करने के बाद हम फिर से इसमें लिड लगाएंगे और लिड लगा करके इसे हम तीन से चार मिनट तक इसे मसाले के साथ कुक करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे तीन चार मिनट तक अच्छे से पका लिया है। बीच में एक दो बार इसे चला दिया था। तो ये हमारी बहुत ही टेस्टी turai ki sabji बनके तैयार है। बाद में हम डाल देंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। वैसे तो सिंपल तरीके से आप turai ki sabji हमेशा बनाते होंगे, बट एक बार जब आप बेसन डाल करके इस तरह से turai ki sabji बनाएंगे तो आपको इतनी पसंद आएगी कि आप इसे बार-बार बनाना पसंद करेंगे। बेसन की बहुत अच्छी सी सोंधी सोंधी खुशबू आती है इस सब्जी में, तो रेसिपी को ट्राई करना तो बनता ही है। इसे आप गर्मा-गर्म रोटी, पराठे, चावल किसी के साथ खाएं, आपको बहुत पसंद आएगी। रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलती हूँ किसी नए वीडियो के साथ।